नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Deepak Agritutorial में। और आज हम लोग देखेंगे Junagadh Agricultural University के बारे में, जो कि Gujrat में है। तो चलिए हम लोग सबसे पहले देख लेते हैं इसके प्लेसमेंट के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं placement details for the year 2019 to 20। तो यहाँ पे आप देख रहे, देख सकते हैं कि 2019 से 20 के एकेडमिक ईयर में जो प्लेसमेंट डिटेल दिया हुआ है आप देख सकते हैं। यहाँ पे इस यूनिवर्सिटी में जो कॉलेज ऑफ हॉर्टिकल्चर जूनागढ़ में है उसका प्लेसमेंट देखिए क्या है। टोटल 59 स्टूडेंट्स अपीयर हुए थे इंटरव्यू के लिए, उसमें 12 स्टूडेंट्स सिलेक्ट हुए थे प्लेसमेंट में। यहाँ पे आप देख सकते हैं अलग अलग कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन आई हुई है, उसमें कितना स्टूडेंट्स अपीयर हुए थे इंटरव्यू के लिए यहाँ दिया हुआ है, और कितने सेलेक्ट हुए थे यहाँ पे दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। अब हम लोग नीचे देखते हैं कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर जूनागढ़, इस यूनिवर्सिटी के, इस यूनिवर्सिटी के अंदर जो कॉलेज है कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर जूनागढ़, उसमें देखिए टोटल कितने कंपनी आई थी, टोटल कितने स्टूडेंट्स, 105 स्टूडेंट्स इंटरव्यू के लिए आए थे, इंटरव्यू के लिए सिलेक्ट हुए थे, उसमें 31 स्टूडेंट्स का ही प्लेसमेंट हुआ था। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कंपनी है, जो भी ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी आई हुई है उसमें कितने स्टूडेंट्स यहाँ पे इंटरव्यू के लिए सिलेक्ट हुए थे यहाँ पे दिया हुआ है, और कितने सिलेक्ट हुए थे यहाँ पे प्लेसमेंट के लिए फाइनली सिलेक्ट हुए थे यहाँ पे दिया हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं G F S C agro tech limited, इसमें इंटरव्यू में 80 स्टूडेंट्स इंटरव्यू के लिए सिलेक्ट हुए थे, लेकिन कितनों का हुआ था इसका डेटा यहाँ पे नहीं दिया हुआ है। ऑफ कैंपस में एक आया था असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए, 10 स्टूडेंट्स इंटरव्यू के लिए गए थे, 1 स्टूडेंट्स का सिलेक्शन हुआ था। सिमिलरली आप यहाँ पे देख सकते हैं जो अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी यहाँ पे दी हुई है, कितने स्टूडेंट्स इंटरव्यू के लिए अपीयर हुए थे और यहाँ पे कितने प्लेस्ड हुए थे यहाँ पे दिया हुआ है। तो अब हम देखेंगे कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर मोटा भंडरियाल अमरेली, यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल 10 स्टूडेंट्स इंटरव्यू के लिए अपीयर हुए थे और 1 स्टूडेंट्स का प्लेसमेंट हुआ था। यहाँ पे देख सकते हैं नेड स्पाइस में 6 स्टूडेंट्स आपके इंटरव्यू के लिए अपीयर हुए थे, लेकिन डेटा यहाँ पे नहीं दिया हुआ है कितनों का सिलेक्शन हुआ था। माही मिल्क में 4 स्टूडेंट्स अपीयर हुए थे, उसमें से 1 स्टूडेंट्स का प्लेसमेंट हुआ था। Similarly college of agriculture Khapat Porbandar में कोई डेटा नहीं है प्लेसमेंट का। Similarly college of agriculture engineering and technology Junagadh, इसमें आपका दिया हुआ है टोटल 44 स्टूडेंट्स इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर हुए थे, अपीयर हुए थे, और उसमें से 10 स्टूडेंट्स का प्लेसमेंट हुआ था। यहाँ पे महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड में 11 स्टूडेंट्स इंटरव्यू के लिए आए थे, अपीयर हुए थे और 2 स्टूडेंट्स का हुआ था। सिमिलरली यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी इंडस्ट्री है यहाँ पे आई हुई थी कंपनी या ऑर्गेनाइजेशंस, यहाँ पे कितने अपीयर हुए थे इंटरव्यू के लिए है और यहाँ पे कितना सिलेक्शन हुआ था। अब हम लोग देखते हैं कॉलेज ऑफ फिशरी साइंस, इस यूनिवर्सिटी में जो फिशरी साइंस का कॉलेज है उसमें कितना प्लेसमेंट हुआ था। यहाँ पे आप देख सकते हैं अवंती फीड्स लिमिटेड, इसमें 10 स्टूडेंट्स इंटरव्यू के लिए अपीयर हुए थे, 3 का सिलेक्शन हुआ था। सिमिलरली आप यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी या ऑर्गेनाइजेशंस का नाम यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे कितने स्टूडेंट्स अपीयर हुए थे इंटरव्यू के लिए वो दिया हुआ है, और यहाँ पे कितने उसका उनमें से सिलेक्शन हुआ था वो दिया हुआ है। तो नीचे आप देख सकते हैं टोटल इस फिशरी में थर्टी नाइन स्टूडेंट्स इंटरव्यू के लिए अपीयर हुए थे और सिक्सटीन स्टूडेंट्स का प्लेसमेंट हुआ था। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं college of veterinary sciences and animal husbandry Junagadh, इस कॉलेज में आपका टोटल ट्वेल्व स्टूडेंट्स अपीयर हुए थे इंटरव्यू के लिए और ट्वेल्व में ट्वेल्व प्लेस्ड हो गए थे। मतलब इस कॉलेज में, इस यूनिवर्सिटी के इस वेटनरी साइंस के कॉलेज में प्लेसमेंट देखा जाए तो हंड्रेड परसेंट है। और यहाँ पे कौन से ऑर्गेनाइजेशन ले गए थे यहाँ पे दिया हुआ है। पॉलिटेक्निक इन हॉर्टिकल्चर, अब इस यूनिवर्सिटी के अंदर वह कॉलेज जो हॉर्टिकल्चर में पॉलिटेक्निक करवाता है उसमें आपके 19 स्टूडेंट्स टोटल इंटरव्यू के लिए सेलेक्ट हुए थे, उसमें से एट स्टूडेंट्स का प्लेसमेंट हुआ था। और यहाँ पे कंपनी का नाम दिया हुआ है, यहाँ पे कौन कौन सी कंपनी आई थी और कितनों को कौन ले गई है। Similarly polytechnic in agro processing में इसमें कोई डेटा नहीं है प्लेसमेंट का। हम लोग देखेंगे पॉलिटेक्निक इन एग्रीकल्चर जो कि धारी में है। इस कॉलेज में आपका प्लेसमेंट टोटल सैंतीस स्टूडेंट, थर्टी सेवन स्टूडेंट्स इंटरव्यू के लिए अपीयर हुए थे, उसमें से ओनली एट स्टूडेंट्स का ही प्लेसमेंट हुआ था। और कौन कौन सी कंपनी कितनों को ले गई यहाँ पे डेटा दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। पॉलिटेक्निक इन एनिमल हस्बेंड्री, यहाँ पे देख सकते हैं cattle breeding farm JAU Junagadh, ये ऑफ कैंपस में आई थी company. Total two students interview के लिए अपीयर हुए थे और दोनों का सिलेक्शन हो गया था। Similarly polytechnic in agriculture engineering, इस कॉलेज में स्ट्रॉबेरी पॉलीमर्स प्राइवेट लिमिटेड ये आई थी इंटरव्यू के लिए, जिसमें से ट्वेल्व स्टूडेंट्स इंटरव्यू दिए थे और दो का सिलेक्शन हुआ था। यहाँ पर दिया हुआ है still not join the company, उसके बाद फिर भी ये कंपनी को ज्वाइन नहीं किए हैं, ठीक है। तो अभी हमने देखा कि इस यूनिवर्सिटी के Junagadh Agricultural University के अंदर जितने भी कॉलेज हैं उन कॉलेज में अलग अलग कॉलेजेज में कितना प्लेसमेंट है, कितनी कंपनी आई थी, कितनों को ले गई थी, ठीक है। तो चलिए अब हम देखेंगे इनके कुछ ईयर वाइज प्लेसमेंट का रिकॉर्ड की एवरेज पैकेज कितना था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये 2021 का डेटा है, एकेडमिक ईयर 2021 में यहाँ पे आप देख सकते हैं, नहीं सॉरी सॉरी एकेडमिक ईयर 2020 का ये डेटा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यूजी प्रोग्राम में आप यूजी ईयर यूजी फोर ईयर का जो प्रोग्राम है इसमें उनका प्लेसमेंट यहाँ पे देख सकते हैं। एकेडमिक ईयर 2016 टू 17 में आपका three students three fifty students graduate हुए थे, उनमें से वन सिक्सटी एट स्टूडेंट का प्लेसमेंट हुआ था और एवरेज पैकेज कितना था two lakh twenty three thousand five hundred और ninety eight students higher studies के लिए चले गए थे। 2017 से 18 एकेडमिक ईयर में 306 स्टूडेंट्स ग्रेजुएट हुए थे, उसमें से 136 स्टूडेंट्स प्लेस्ड हुए थे, जिनकी एवरेज पैकेज अप्रॉक्स ढाई लाख थी और 147 स्टूडेंट्स हायर स्टडीज़ के लिए चले गए थे। Similarly 2018 to 2019 academic year में 326 स्टूडेंट्स ग्रेजुएट हुए थे, उसमें से 86 स्टूडेंट्स का प्लेसमेंट हुआ था, जिनकी एवरेज सैलरी लगभग two lakh twenty two lakh seventy thousand था और टू और टू नाइनटीन स्टूडेंट्स हायर स्टडीज़ के लिए चले गए थे।
और यहाँ पे आ, कुछ ऐसे यूजी प्रोग्राम इनमें है जो कि फाइव इयर्स के हैं, उनका प्लेसमेंट रिकॉर्ड यहाँ पे देख सकते हैं आप। Twenty eighteen to nineteen academic year में थर्टी फाइव स्टूडेंट्स इसमें ग्रेजुएट हुए थे, उसमें से ट्वेंटी टू स्टूडेंट्स का प्लेसमेंट हुआ था और उनकी एवरेज सैलरी कितनी थी, five lakh fifteen thousand eight hundred. और ट्वेल्व स्टूडेंट्स यहाँ पे हायर स्टडीज़ के लिए चले गए थे। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस यूनिवर्सिटी के अंदर जो यूजी प्रोग्राम जो फाइव ईयर का है उसका प्लेसमेंट बहुत अच्छा है विद रिस्पेक्ट टू जो कि यूजी ईयर फोर ईयर का है। सिमिलरली टू थाउजेंड सेवनटीन से एटीन के बीच जो एवरेज पैकेज है four lakh sixty five thousand, जिसमें से ट्वेंटी थ्री स्टूडेंट्स ग्रेजुएट हुए थे, उसमें से नाइनटीन का प्लेसमेंट हो गया था और फोर स्टूडेंट्स हायर स्टडी के लिए चले गए थे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डेटा। सिमिलरली यहाँ पे आप पीजी का प्लेसमेंट, मतलब जो भी मास्टर्स के प्रोग्राम है उनमें प्लेसमेंट का डेटा दिया हुआ है। यहाँ पे यहाँ पे आप दिया हुआ है कि 2016 से 17 एकेडमिक ईयर में 189 स्टूडेंट्स ग्रेजुएट हुए थे, जिसमें से 120 का प्लेसमेंट हो गया था और उनकी सैलरी three lakh twenty seven three lakh two thousand seven hundred था और 15 स्टूडेंट्स हायर स्टडीज के लिए चले गए थे। सिमिलरली टू थाउजेंड सेवनटीन से एटीन वाले एकेडमिक ईयर में two thirty two thirty eight students graduate हुए थे, उनमें से वन सेवेंटी टू स्टूडेंट्स का प्लेसमेंट हुआ था, जिनकी एवरेज सैलरी थी three lakh sixty three thousand approx और थर्टी सेवन स्टूडेंट्स ऐसे थे जो कि हायर स्टडीज के लिए चले गए थे। सिमिलरली two thousand eighteen to nineteen वाले एकेडमिक ईयर में one seventy eight students graduate हुए थे, वन थर्टी फाइव उसमें से प्लेसमेंट हो गए थे उनका और उनकी सैलरी लगभग फोर लाख थी, three lakh seventy two thousand और फोर्टी थ्री स्टूडेंट ऐसे थे जो कि हायर स्टडीज के लिए चले गए थे। तो ये था आपका प्लेसमेंट रिकॉर्ड किसका, पीजी प्रोग्राम जो कि टू इयर्स का था। अब हम लोग देखेंगे वैसा पीजी का प्रोग्राम जो थ्री इयर्स का था उनका प्लेसमेंट रिकॉर्ड। 2016 से 17 के बीच 34 स्टूडेंट्स ग्रेजुएट हुए थे, उनमें से 34 का प्लेसमेंट हो गया था, पूरा का पूरा, कोई भी हायर स्टडी के लिए नहीं गया था और एवरेज सैलरी थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड थी। सिमिलरली थर्टी नाइन स्टूडेंट्स सेवनटीन सेवनटीन से एटीन वाले एकेडमिक ईयर में ग्रेजुएट हुए थे और थर्टी स्टूडेंट्स का प्लेसमेंट हो गया था five lakh twenty five thousand पे और कोई भी हायर स्टडीज में नहीं गए थे, मतलब जो नाइन स्टूडेंट्स बच गए उनका प्लेसमेंट नहीं हुआ था। अब twenty eighteen to nineteen academic year में थर्टी फोर स्टूडेंट्स ग्रेजुएट हुए थे, उनमें से थर्टी स्टूडेंट्स का प्लेसमेंट हुआ था, जिनकी एवरेज सैलरी अप्रॉक्स साढ़े छः लाख है, six lakh forty eight thousand. तो अभी हमने देखा इसका प्लेसमेंट रिकॉर्ड कि एवरेज पैकेज कितना है अलग अलग एकेडमिक ईयर में, जो कि ट्वेंटी ट्वेंटी का डेटा था। सिमिलरली ट्वेंटी ट्वेंटी वन में यहाँ पे डेटा दिया हुआ है जो कि यूजी प्रोग्राम फोर ईयर का है, उसमें आपको देख सकते हैं यहाँ पे एवरेज सैलरी है टू थाउजेंड सेवनटीन से एटीन के बीच two lakh fifty one thousand approx. यहाँ पर डेटा देख सकते हैं, यहाँ इस कॉलम में दिया हुआ है कि कितने स्टूडेंट ग्रेजुएट हुए, यहाँ पे कितने प्लेस्ड हुए, इनकी एवरेज पैकेज कितनी थी और कितने स्टूडेंट यहाँ पे हायर स्टडी के लिए चले गए। सिमिलरली यहाँ पे दिया हुआ है यूजी जो कि यूजी प्रोग्राम जो कि फाइव ईयर का है उनका प्लेसमेंट रिकॉर्ड यहाँ पे दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। सिमिलरली यहाँ पे पीजी प्रोग्राम जो टू ईयर का है उनका प्लेसमेंट यहाँ पे दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। सिमिलरली यहाँ पे जो कि पीजी प्रोग्राम थ्री ईयर का है उसका प्लेसमेंट दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। तो अभी तक हमने देखा कि इस यूनिवर्सिटी में कौन कौन से कॉलेज है और अलग अलग कॉलेज में कितना प्लेसमेंट हुआ है, कौन कौन सी कंपनियां आई थी। अब चलिए हम देख लेते हैं कि इस यूनिवर्सिटी में जो स्टूडेंट का स्ट्रेंथ कितना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं टू थाउजेंड नाइनटीन से academic two thousand nineteen twenty academic year में आपका जो अलग अलग कॉलेज हैं इस यूनिवर्सिटी में दिया हुआ है, उसमें कितना स्ट्रेंथ है यहाँ पे दिया हुआ है। कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर जूनागढ़, इसमें डॉक्टरल की सीट कितनी है, इंटेक हुई थी थर्टी थ्री, सिमिलरली मास्टर्स की वन थर्टी टू, बैचलर की one forty nine, similarly bachelor की वन फोर्टी नाइन, ठीक है। मास्टर्स की यहाँ पे जो भी सीट है यहाँ पे दी गई है, आप देख सकते हैं। Similarly college of agriculture engineering and technology में कितनी सीट्स हैं मास्टर्स, डॉक्टर और बैचलर में यहाँ पे दिया हुआ है। सिमिलरली आप देख सकते हैं कॉलेज ऑफ फिशरी में कितने सीट्स हैं मास्टर्स, डॉक्टर और पीएचडी के, डॉक्टर और बैचलर के। सिमिलरली यहाँ पे देख सकते हैं वेटनरी साइंस में यहाँ पे जो भी स्ट्रेंथ है स्टूडेंट का वो दिया हुआ है। और आप देख सकते हैं कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर वाले में फिर बैचलर और डॉक्टर और मास्टर की कितनी है। सिमिलरली यहाँ पे एग्री बिजनेस मैनेजमेंट में जो उसका कॉलेज है उसमें कितनी सीट्स हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं। मैं यहाँ पे स्क्रॉल करते जा रहा हूँ, आप देख लीजिए। कॉलेज ऑफ हॉर्टिकल्चर में यहाँ पे कितना है वहाँ पे आप देख सकते हैं। अब चलिए हम देख लेते हैं इनके बैचलर के सेवन कोर्सेज हैं, मास्टर्स के फोर्टी फाइव कोर्सेज हैं और डॉक्टरल के ट्वेंटी नाइन कोर्सेज हैं। चलिए हम देख लेते हैं कि इनके बैचलर के जो सेवन कोर्सेज हैं वो कौन कौन से हैं। B S C honours in horticulture, bachelor in fishery sciences, fishery में है, bachelor honours, B S C honours in agriculture, B tech in agriculture engineering, B V S C and animal and A H in veterinary science in animal husbandry, B S C agriculture, B S C honours in agriculture. अब चलिए हम लोग देख लेते हैं मास्टर्स के इसमें कौन कौन से फोर्टी फाइव जो कोर्सेज अवेलेबल हैं वो हैं। मैं यहाँ पे स्क्रॉल करते जा रहा हूँ, आप देख लीजिए। यहाँ पे देख सकते हैं आप जो भी मास्टर्स के कोर्सेज इसमें हैं यहाँ पे दिखाए जा रहे हैं। एग्रीकल्चर एक्सटेंशन में, फ्रूट साइंस में, एनिमल न्यूट्रिशन में, M Tech in soil and water engineering. Similarly यहाँ पे आप देख सकते हैं aquatic environmental management, agriculture chemistry and soil science, agricultural economics, plant physiology, M Tech in farm machinery and power engineering, agriculture biotechnology, floriculture, agricultural statistics में है, एक्वाकल्चर में है, एग्रीकल्चरल एग्रोनॉमी में है। सिमिलरली आप यहाँ पे देख सकते हैं M B A in agri business management में है, एग्रीकल्चरल एग्रीकल्चरल प्लांट पैथोलॉजी में है, वेजिटेबल साइंस में है, यहाँ पे आप देख सकते हैं वेटनरी पैरासिटोलॉजी में है, लाइव स्टॉक प्रोडक्शन मैनेजमेंट में है, extension education, livestock product technology. Similarly आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे कोर्सेज हैं इनके, मास्टर्स में 45 कोर्सेज हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं वेटनरी बायोकेमिस्ट्री। अब चलिए हम देख लेते हैं इनके पीएचडी में कौन कौन से कोर्सेज हैं। टोटल 29 कोर्सेज हैं पीएचडी के। तो चलिए हम देखते हैं पीएचडी इन एग्रीकल्चरल मेट्रोलॉजी में है, फार्म मशीनरी में है, एग्रीकल्चर एंटोमोलॉजी में है, एग्रोनॉमी हो गया, surgery, veterinary surgery and radiology, fish processing technology में है, वेजिटेबल साइंस में है, सॉइल एंड वाटर इंजीनियरिंग में है, fishery resource management, agricultural biochemistry, plant physiology यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक्वाकल्चर में है, प्रोसेसिंग एंड फूड इंजीनियरिंग में है, फ्रूट साइंस हो गया, एग्रीकल्चरल इकोनॉमिक्स हो गया, वेटनरी फार्माकोलॉजी एंड टॉक्सिकोलॉजी हो गया, plant biotechnology and molecular biology में हो गया। सिमिलरली आप यहाँ पर देख सकते हैं animal nutrition, seed science and technology. तो आज हमने देखा Junagadh Agricultural University के बारे में, उनमें कौन कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं बैचलर के, मास्टर्स के, उनमें स्टूडेंट का स्ट्रेंथ कितना है अलग अलग कॉलेज में, और उसके अलग अलग कॉलेजेज में कौन कौन सी कंपनी आई थी, कौन कौन से ऑर्गेनाइजेशन आए थे और कितने बच्चों का प्लेसमेंट हुआ था। तब तक के लिए धन्यवाद। और इस वीडियो सीरीज में हम AGRICULTURE ENGINEERING engineering के वीडियो सीरीज में और भी वीडियो लाते रहेंगे। धन्यवाद।